तो है लोगाइस वेलकम टू मैंने व्लॉग तो आज हम आ चुके हैं तो कल का बाद फोर्ड यहां पे आपको हम साच यह दिखाएंगे फूल डीटिल के साथ तो हम वीडियो में लाश्ट बने रहे हैं अगर आफ मारी चैनल पर नहीं तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देए जिससे हमारे हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे तो चली हम इस में ऐगे बढ़ते हैं तो इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं तितल्य थी तो online ticket 20 रुपए किये offline ticket 25 रुपए किये आप offline या online ticket ले सकते हैं दोस्तों इस ब्रीज से अंदर जातने कि लिए की और मगबरे की और यह दोनों ब्रीज पहले आपस में जुड़ी हुई थी अभी तो यहां करेंगी जो कि घने जंगलों में देखने में काफे सुन्दर लगता है साथ में आपको यहां पर लाल बलुव पत्थर और संग्मर्मर का बना हुआ गया सुद्दिन तुगला का मगबरा भी है जिसकी कोई सारी चीजे देद लिए गया है को यहां पर नमबर के महल के पास जा रहे हैं तो हम अबको दिखाते हैं कि इन जाता नहीं है अभी तो कोई नहीं गया हुआ है। गार्स भी वहां पे और लोग को रोख रहे थे लेकिन हम जा रहे हैं आगे तो चलिए आपको आगे दिखा देए यहां पर कैसा होता है आप यहां पर जब भी आएं अपना टाइम निकाल के आएं क्योंकि यहां पर एकम से कम दो घंटे लग जाएंगे यह जगा बहुत बढ हैं यहां पर वैसे कोई आता नहीं है आप देख सकते हैं यहां पर कोई नहीं है हम ही एक हाल यहां पर अब हम लोग आपको बावली की तरफ ले जाएंगे बावली दिखाएंगे यहां पर गड़ा भी यह पता नहीं कैसा गड़ा है यह देखिए गड़ा आप देख सकते ह इसमें भी कुछ नहीं है मिट्टी वगारा भरी पड़ी है अब हम यहां से बाहर निकलते हैं और हम जाते हैं बावली की तरफ आपको बावली दिखाएंगे कि बावली कित्ती गहरी है और कैसी है यहां पर यह सब देख सकते हैं पूरा खंडा हर हो चुका है और पूरा पत् अंगो अगर स्रदी में आ अगयать क meny लिए बहुत अच्छे ज牙 iap कि यहाप स्रदी में आ सकते हैं अब देख सकते हैं अब आपको बावली के पास अब आप को हम बव्ले पास से दिखاتे हैं कितने गहरी है इसमें सीडिएंगे से अप नीचे जा सकते हो लेकिन कि अब पर से भी हम देख पा रहे हैं वैसे यहां पर और कुछ नहीं है हम यहां से वापस आ गए हैं अब जो यह बोर्ड देख रहे हैं इसमें तो गया से दिन तूलक के बारे में लिखा हुआ है आप वीडियो पॉस्ट करके पढ़ सकते हैं कि इसमें भी कुछ लिखा हुआ है आप अगर यहां पर गलतिया करते हैं तो एक लाक रुपय का जुर्मान ना भरना पड़ेगा या तो दो साल का कारावास हो जाएगा ऐसा उसमें कुछ करके लिखा हुआ है यह दिखिए मैप है इस मैप में टोटल चौटा जगा दी हुए का र के आप यहां से यहां से एक साथ यह पढ़ पर पड़कर अपने इसाब से नंबर 20 ग् Ergebnis सकते हैं अभी हम चलते हैं स्फायद और वहां पर आपको मीनभाजार दिखाएंगे और विज़ए महां दिखाएंगे सारे शिज़ दिखाएंगे चलिए हम आगे बढ़ते हैं तो अभी हम इस साइड आ गए है आप आगे गेड़ भी लगा हुए लेकिन इस साइड कुछ नहीं है वैसे अभी लेफ्ट साइड से मैं आपको दिखाता हूँ जहां पर हम गए थे वहां से पूरा वीग दिखता है वहां का यहां पर फोटो भी सूट कर सकते हैं अब देखिए जैसे यहां पर आगे की और जाएंगे तो यहां पर खाएंवी है मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ यह देखिए इसमें नीचे इतने बड़ बड़े पेड़े हैं अब यह कितनी गहरी है यह तो नहीं पता है मैं नीचे दिखाता हूँ थोड़ा आपको अभी हम वहाँ पर गए थे जो महल है यहां से दिख रहा है तो वहाँ से हम वापस आ चुके हैं अब हम चलेंगे मीना वजार की ओर यहां पर एक कुणा भी है मैं आपको कुणा दिखाता हूँ यह देखिए वैसे यह कुणा ज्यादा गहरा नहीं है छोटा साही है दोस्तों हमारे तुकल का बात के लिए को लाल कोट और सीरी के बाद दीसरी का तीसरा सहर में माना जाता है अभी यहां पर तो यह सब ऐसे ही ह ukim iya यहां पर देखिए यह वह एक आर्ण के लिए आपने फोटसूट कर सकते हैं मैं आपको उपर से दिखाता हूँ पर से पीछे का जंगल भी दिखता है हम जहां पर गए थे वह बगव सब्सक्रीया अब मेरुको नहीं पात़ा पता है मैं आपको पतना इस वीड– यहां से यह देखिए हम जिस साइट से आए हैं पूरा चीज़ दिख रही है यहां पर और के लिए कि सबसे ऊची जगह भी यहां से दिख्री यह जिसको विजय मां बोलते हैं यह मैं आपको भी जंगल दिखाता हूँ जंगल कितना बड़ा है वैसे पूरा दिखता तो नहीं में यहां पर खड़ेगो देखो तब भी न Susie बहुत दूर में फैला हुता हुए अप कितना के फैला यह नि पता मेरे को अ कि है आप यह देखिय earliest nut2 जंगल यही दिखता है इसमें अगर आप यहां से फोटो सूट करते हो तो फोटो बहुत अच्छी है यहां से व्यू बहुत अच्छा है तो अभी हम चलते हैं मीना बजार की और तो अंदर दिखाएंगे आपको क्या कैसे है यहां पर भाई लगबग लगबग 25 से 30 कमरे हैं सारे कमरे में अधिरा है तो जिसमें थोड़ी रोसनी मैं आपको कमरा दिखाता हूं कैसा है यहां पर बारिस वगर हो जाती है तो आप अंदर नहीं गूम सकते हो कि यहां पर बीच में खुला भी हुए है इसमें पानी भढ़ लगती थी यहां पर बजार लगती थी मीना बजार नाम है इसका है तो अभ कि आयां से आपको यह रोड है रोड भी दिखता है और मगबर भी दिखता है तो आगे दिखाते हैंoken इस साई लेफ्ट में ना पूरा जंगल चलते हैं चलते हैं वहां से पूरी से दिखते हैं वहां पूरी से दिखते हैं आप फोटो बहुत अच्छी आती है अब वहां से फोटो सूट कर सकते हो उपर जाके तो अभी हम उपर से चलके आपको दिखाते हैं कि कैसा व्यू आता है मैं अभी गलत रास्ते से जा रहा हूं अब यह देखिए सीधर रास्ता साफ है इस रास्ते से जाना मैं अभी पीछे गया तो इस साइट से आ गया अभी उपर चलके आपको दिखाता हूं सबसे उची जंगल भी देख जाहा है आप सकते हैं वीडियों में जहां जहां हम गए थे पूरी जगह हैं यहां से मगबरे भी दिख रहा है क्योंते तो मैं आपको चारू साइड गुमा के दिखा देता हूं यहां पर आगी कि साइड है जो है लेफट राइट में अब यह पीछे तो गाहो पूरा तो हम अभी चलेंगे मेक्बरे की ओर वहां पर तीन समाध्या हैं मैं आपको दिखांगा वहाँ पर तो यहां से यहांकी वीडियो होगी यह कमप्लेड सब्सक्राइब मेस्परे की ओर कहीर है कि तो दूस्तों पीछे बहुत सारे बंदर थे तो आप बंदर से थोड़ा साब्धान रहें अंदर तीन समाधियां हैं एक गैसु दिन तुगलक की और उनके बेटे की और उनके बेगम की तो मैं अंदर चलके आपको दिखाता हूं वैसे यहां पर लेफ्ट साइड में जंगल है यह भी बहुत बड़ा जंगल है यहां पर जंगल बहुत सारे हैं जो कि इसमें गाय भी हैं लेफ्ट वाले में और भैंस भी हैं यहां पर भी आपको टिकेट से दिखानी पड़ती है आप एक ही जगर टिकेट लेंगे तो दोनो जाग भूम सकते हैं यहां पर गैसु दिन तुगलक के बारे में लिखा हुआ है आप वीडियो पॉस करके पढ़ सकते हैं दोस्तों इस मगबरे से एक किले की और जाने का रास्ता था वो रास्ता मेरे को तो नहीं पता है आप यहां पर देख सकते हैं कितनी हर्याली है यह कमर पर आके बैठ सकते हैं घूम सकते हैं बैठने की भी जगह यहां पर यहां से राइड साइड में बैठने की जगह है तो भी चली हम अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं अंदर समाधियां तो जैसा कि आप अंदर देख सकते हैं आप पे तीन समाधियां है बीच वाले स करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें जिससे मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे तो बाबाए गास मिलते हैं अगली वीडियो में